यह वीडियो लास्ट टुक देखना बहुत ही फनी है अब अगर आप यह वीडियो देख रहा है तो मुझे थपड़ बात बाद रहा है हलो टी फैम वल्कम बैक टू माई चैनल तो आप लोग सोच जो होंगे कि आडे यह टी फैम कहा से आ गया तो पहले मैं बता दिती हूँ इसके पिछे एक स्टोडी है वो मैं किसे और दिन आप लोगो बोलंगी तो अभी जो मैं वीडियो करने वाली हूँ आप लोगो तो टाइटल अर थम्मल देखके समझ में आ ही गया होगा कि आज का वीडियो क्या होने वाला है तो क्या है ना मानवी का शादी है अज आज चुड़ बोल रहा है तो इसलिए मानवी अश दुलहन सजेगी तो मानवी का श सब्सक्राश का यही रेजन है मेरा क्योंकि हमारी या पर जो बच्चों का जो छोटा मतलब जो अननेपराशन होता है तो जो वह सोते एंको अधु पूरी करेंगे और उसका दुलन सजा हुआ एक फोटो लेंगे और लेकर घर में बढ़ा करके लगा के रखेंगे फोटो अरे हाँ भाई हाँ तो इसलिए तो मैंसे चलो आप लोग सब भी वीडियो शेयर कर लेती हूं कि मैं कैसे मानवी को सजाती हूँ तो चलो स्टार्ट कर करेंगे कि इतना बड़ा सारी बेनरसी का मानवी कैसे पहन रही है तो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है कि बच्चों को कैसे बड़ो की सारी पहनाते है तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक पेल चाहे का दीख लिए बाल लोचके दम टकली कर दो मुझे जल्दी करो मुझे नीन दा रही है रुक जरा जब से पैदे रही तब से सोड तो रही है रुक तुझे मैं सजा लू औरे अरे तुम बडी स्प्रे हेर में क्या मार रही है अरे गधी ये बडी स्प्रे ने है इसको हैर सटिंक स्प्रे कहते है इसको हैर में ही लगाते है ओ आज तो तुम मुझे गुल दस्ता बना के ही छोड़ोगी अज़े गुल दस्ता बनाने के क्या जरूरत है तू तो पैर से लेकर सर तक एकदम से खुद ही एक फूल है तो ये नेकलेस मैंने मानवी के लिए एकदम से प्योर गोल्ड का बनवाया है जोगी काफी महंगा क्या जूट क्यों बोल रही है ये नेकलेस इस चोड़ बजार से लिकर आई हो वो भी सोड़ पैकार बोल रही है इधर सोने का है चिला चिला कर स्की में बता दे सारी तो फ्रेंस नातरनी में सच बात बोल गए बैच्ची तो अब जो भी हो अब मैं फिर से मांदी को सिजाने में फोकस करती हूँ तो देखो मांदी के येरिंग्स भी हो गए सब कुछ हो गए और ये जो चूरी है ना वो बहुत बढ़ा है मेरे साइस का है लेकिन मेरे पास कोई गोलन कल का चूरी है नहीं तो इसी से काम चलना पड़ेगा तो मांदी का के पहले मुझे याद आया कि पहले मैं थोड़ा सा मेक अप कर लिए फिर मांदी का लगाऊंगी हाँ हाँ तुम तो होई बुलकर अब बात बात पे क्या मेरा इंसल्ट करना जरूरी है क्या है इंसल्ट करना जरूरी है तो बेसिकली मानवी तो मेकप करती नहीं लेकिन वो आज कर रही थी तो वो काफी ज्यादा खुश थी हाँ मैं खुश थी बट मैं बट डेरी भी थी अगर पापा ने ये वीडियो देख लेने तो मार मारी के यसी लाल बना देंगे और मेकप की जरूरत नहीं पड़ेगी अच्छा ठीक है तो अभी मैं इस ज्जाडू से तेरा मेकप उतार देती हूँ तेरे इतनी जो पटर पटर जवाब रेडी होते है न ये किस डिक्ष्णरेट से सीखा है तुने ये तो 1.9 के लोगों को पता है 1.9 के? हाँ 1.9 के सस्क्राइबर्स में स्टपत स्टाइलर जोन से सीखा है मैंने अब चुपचा बिना हसे बैट देखा और हस लगे ना गल पे अब इसको पूछते पूछते रात के 12 बजेंगे अच्छा अच्छा ठीके कर लो तो मान भी कर लो कि एकदम से इंकम्टीर लग रहा था जब तक मैं ये रेट वाली बिन्दी लगा लू तो मैंने लगा लिया और लगाने के बाद हमारा बैंगोली का सबसे फेमस है ये क्योंकि ब्राइड्स हमारे बैंगोली में ये सब लगाती है तो वाइट और रेट कलर की फेब्रिक से मैंने सिंपल सा करके बना लिया क्योंकि मैं कुछ कचरा करने भी नहीं वाली हूँ तो मुझे सिंपल ही अच्छा लगता है तो बस सिंपल ही किया और नाक में मैंने लगा लिया एक स्टोर की एक बिंदी है और दुलहन अकर नेत ना लगाए तो अच्छा भी ने रखता लेकर ये दुलहन बड़ी प्यारी है ये क्या कंदे पे क्या सोकी जी का पत्तर रखा है जो सारी खुल रहा है अड़े नहीं नहीं तु पत्ली है ना इसलिए चल अभी जिसके लिए इतनी गर्मी में तु सचके बैठी है फोटोस वो किजवा लेते हैं चल अड़े अभी अभी तो तुने मेकप किया अभी अभी क्यों फिर से चोड़ी करके मेकप लगा रही है तू काहे का मेकप कंजसी करके मेकप लगाया है और टचप भी नहीं करने दे रही है हम हम ठीक है अभी गोड़ गर्ल बनके संदर संदर फोटोस किजवा और मॉडल की तरह पोजमा अगर आप ये वीडियो देख रहा है तो मुझे थपड़ बात मार रहा है यारी कित्ती ओसम है यार फ्रेंज आप लोग प्लीज कमेंट करके बताना कि मानवी का लूक आप लोग को कैसा लगा बहुत दिनों से मेरा मन था कि मैं ये वाला वीडियो बना हूँ लेकिन बनाने ही पा रहे थी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो रहा था तो मानवी कैसे लेकर ये बोलना ओके इतने गर्मी में बहुत मैनज करके हमने ये वीडियो बनाया है टी फैम्स एक लेक तो बनता है